Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, हम ऑलरेडी वेज कोड कर चुके हैं 2019 वाला। अब हम करेंगे Industrial Relations कोड, ठीक है। तो काफ़ी सारे एक्ट्स जैसे कि ट्रेड यूनियन एक्ट और, और भी बहुत सारे एक्ट जो प्रीवियस एक्ट्स थे वो अब इस एक्ट के अंदर जो है सबज्यूम कर दिए गए हैं। जैसे हमने देखा था वेजेस कोड के अंदर भी काफ़ी सारे एक्ट्स जो हैं अब ट्रेड यूनियन एक्ट के अंदर उनको डाल दिया गया है। वैसे ही सेम चीज़ Industrial Relations कोड के साथ होगी, तो हमें मल्टीपल एक्ट्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ऑलमोस्ट सारी चीज़ें जो हमारी ट्रेड यूनियन से रिलेटेड हैं, जो पॉइंट्स हमारे ट्रेड यूनियन से रिलेटेड हैं, स्ट्राइक से रिलेटेड हैं, वो सबके सब यहीं पर कवर हो जाएंगे। ऑलराइट, तो Industrial Relations कोड शुरू करेंगे और ये फर्स्ट वीडियो रहेगा आपका, ठीक है। अ, इसको भी छोटे-छोटे पार्ट्स में करेंगे, ओके। तो पहले पार्ट में बहुत छोटी सी वीडियो रहेगी आपकी, डेफिनेशंस डिस्कस करेंगे और बाइपार्टाइट फोरम्स जो बनाए गए हैं इस Industrial Relations कोड में उनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो दो ऐसे फोरम्स हैं जिनको हमें डिस्कस करना है। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस थी, देखो काफ़ी डेफिनेशंस तो जो हमने वेज कोड में देखी थी वैसी सेम ही रहेंगी, जैसे अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट की डेफिनेशन हमने देखी थी। कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन जिसमें से सवाल पूछा जा सकता है उनमें से एक सबसे पहले आ जाती है आपकी लॉकआउट। तो लॉकआउट बेसिकली क्या होता है? तो लॉकआउट, अ, को कैसे डिफाइन किया गया है? Temporary closing of a place of employment और सस्पेंशन ऑफ वर्क और the refusal by an employer to continue to employ any number of persons employed by him. तो तीन चीजें आ गई, एक तो टेम्पररी क्लोजिंग आ गई, सस्पेंशन ऑफ वर्क आ गया, रिफ्यूजल ऑफ एम्प्लॉयर आ, आ गया, ठीक है। अब जरूरी नहीं है कि लॉकआउट में पूरी की पूरी इंडस्ट्री बंद हो रही है, ऐसा भी हो सकता है कि कुछ पर्टिकुलर एम्प्लॉइज के लिए लॉकआउट किया गया हो, ये यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है। अ, refusal by an employer to continue to employ any number of persons. Okay, for example कोई, अ, एम्प्लॉइज हैं who are not working properly और who are refusing to follow the policy of the companies, तो उस तरह की चीजें इसके अंदर आ जाएंगी। ऑलराइट, उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका स्ट्राइक। तो strike means cessation of work by a body of persons employed in any industry. अब लॉकआउट जो है उसमें एम्प्लॉयर के एंड से काम रोका जा रहा है। स्ट्राइक में क्या होता है, जनरली एम्प्लॉय के एंड पे से काम रोका जाता है, ठीक है। और यूजुअली कब कह-, कहा जाता है कि स्ट्राइक है, ठीक है, जब कंसर्टेड कैजुअल लीव हो on a given day by 50% और मोर वर्कर्स। फॉर एग्जांपल अगर 100 वर्कर्स हैं एक ऑर्गेनाइजेशन में, ऐसा तो हो नहीं सकता कि एक ही दिन में सबका पेट दुखने लग गया, ठीक है। तो अगर 50% या 50% से ज्यादा, यानी कि फॉर एग्जांपल 51 लोग जो है एक दिन में छुट्टी पर चले गए एक साथ, तो उसको क्या एज्यूम किया जाएगा कि the staff has gone on strike. Alright, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 50% और मोर डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, ठीक है जी। चलिए अब बाइपार्टाइट फॉरम्स के बारे में बात करेंगे। बाइपार्टाइट फॉरम्स बेसिकली ये, अ, जो है इंडस्ट्री के लेवल के ऊपर ही होंगे। ये बेसिकली वो फोरम्स होंगे जहां पर एम्प्लॉयज और एम्प्लॉयर मिलकर के अपने ग्रीवेंसेस को सेटल डाउन कर सकें, ठीक है। तो पहले बात करते हैं हम वर्क कमेटी की, ये एन नहीं होगा ये एम होगा, ओके। वर्क कमेटी की अगर हम बात करते हैं तो क्या बोला गया है हमारे Industrial Relations कोड में कि कोई भी इंडस्ट्रियल एस्टैब्लिशमेंट जिसमें 100 या 100 से ज्यादा वर्कर्स एम्प्लॉयड हैं या एम्प्लॉयड थे in any day preceding 12 months, यानी कि अगर पिछले 12 महीने में उस एस्टैब्लिशमेंट में किसी एक टाइम पर भी सौ, सौ से सौ या 100 से ज्यादा वर्कर्स एम्प्लॉयड थे। फॉर एग्जांपल कोई कह दे कि आज तो मेरे ऑर्गेनाइजेशन में सिर्फ अट-, 80 लोग हैं, तो उससे काम नहीं चलेगा। क्या 6 महीने पहले हो सकता है कि उस ऑर्गेनाइजेशन में 120 लोग हों, ठीक है, तो उसको वर्क कमेटी बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो इसमें क्या बोल दिया गया है कि सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट बता, बता सकती है कि क्या ऐसी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिसमें 100 या 100 से ज्यादा लोग काम कर रहे हैं उनको वर्क कमेटी बनाने की जरूरत है या नहीं है, ठीक है। अगर ऐसी वर्क कमेटी बनेगी तो इस वर्क कमेटी में जो रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे एम्प्लॉइज के और एम्प्लॉयर्स के वो इक्वल रहने चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एम्प्लॉइज के रिप्रेजेंटेटिव कम है और एम्प्लॉयर के ज्यादा है, नहीं, इक्वल रहने चाहिए, ठीक है। वर्क कमेटी का काम क्या होगा? वर्क कमेटी का बेसिकली काम ये होगा कि वो, अ, ऐसे मेजर्स को प्रमोट करे जो यूनिटी और एमिटी और गुड रिलेशंस जो है प्रमोट करे एम्प्लॉयर और वर्कर्स के बीच में। ऑलराइट, नेक्स्ट आ जाती है आपकी grievance redressal committee. Grievance redressal committee के लिए क्या बोला गया है कि वो इंडस्ट्रियल एस्टैब्लिशमेंट्स, वो ऑर्गेनाइजेशंस जिसमें 20 या ज्यादा लोग काम कर रहे हैं, उन ऐसी, अ, एस्टैब्लिशमेंट्स में एक या एक से ज्यादा ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी होनी चाहिए ताकि जो भी डिस्प्यूट अराइज हो रहा है उसको रिजॉल्व किया जा सके। तो 20 और मोर, वर्क्स कमेटी 100 और मोर, ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी 20 और मोर, इंपॉर्टेंट है ये आपने याद रखना है, ठीक है। अब इसमें भी सेम चीज है, एम्प्लॉइज और एम्प्लॉयर के रिप्रेजेंटेटिव जो है वो सेम नंबर होना चाहिए। चेयरपर्सन के लिए क्या बोला गया है कि रोटेशन बेसिस पे, फॉर एग्जांपल एक साइड एम्प्लॉयर्स के रिप्रेजेंटेटिव में से किसी को चेयरपर्सन बनाया जाएगा और नेक्स्ट ईयर एम्प्लॉइज में से किसी को जो है इसका रिप्रेजेंटेटिव बनाया जाएगा। तो रोटेशन जो है करनी होगी, ऐसा नहीं है कि हर साल एम्प्लॉयर्स में से ही कोई ना कोई चेयरमैन बन रहा है, ठीक है। साथ ही साथ ग्रीवेंस रिड्रेसल जो कमेटी है उसमें मैक्सिमम 10 मेंबर हो सकते हैं, उससे ज्यादा मेंबर्स नहीं हो सकते। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सीधा पेपर में पूछा जा सकता है। बहुत अच्छे फैक्ट्स हैं ये जो डायरेक्टली आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। एक पॉइंट इसमें यह भी लिखा गया है कि वुमेन वर्कर्स के लिए भी एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए और कमेटी, ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी में वुमेन का जो, अ, रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए वो प्रोपोर्शनल होना चाहिए वुमेन वर्कर्स के, ठीक है। वुमेन वर्कर्स के प्रोपोर्शनल होना चाहिए, जितनी वुमेन वर्कर्स ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं उसके प्रोपोर्शन में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हजार औरतें एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रही हैं और क्योंकि सिर्फ और सिर्फ कोड में लिख दिया तो आप एक वुमेन को उसमें डाल रहे हो, नहीं, नंबर ऑफ वुमेन, अ, जितनी प्रोपोर्शन है, जितनी औरतें काम कर रही हैं उसके हिसाब से आपको रेशियो निकालकर उनको रिप्रेजेंटेशन देनी है ग्रीवेंस रिड्रेसल कमेटी में। ऑलराइट, उसके बाद ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी में अगर कोई भी वर्कर कंप्लेंट फाइल करना चाहता है तो वो अगर, अ, जो भी, जो भी इंसिडेंस उसके साथ हुआ विद इन 1 ईयर वो फाइल कर सकता है कंप्लेंट। ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी को कंप्लेंट मिलने के बाद 30 डेज के अंदर अंदर जो है प्रोसीडिंग्स कंप्लीट करनी होंगी। जो ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी का डिसीजन होगा वो मेजॉरिटी व्यू के बेसिस पे होगा, यानी कि फॉर एग्जांपल 10 लोग हैं अगर ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी में तो 6 लोगों ने अगर एक पर्टिकुलर डिसीजन को कह दिया तो वो मान लिया जाएगा। लेकिन एक पॉइंट और है, एक पॉइंट क्या है कि provided more than half of the members representing the workers have agreed to such decision. अब एक एग्जांपल लेते हैं, 10 मेंबर हैं, ठीक है, 5 इंप्लॉइज के, एम्प्लॉयर्स के और 5 एम्प्लॉय के, ठीक है। अब 6 वोट मिल गए, 6 वोट मिल गए, हमने कह दिया कि मेजॉरिटी से डिसीजन लिया जाएगा, लेकिन इन 6 वोट में 5 वोट एम्प्लॉयर्स के हैं और एम्प्लॉइज के एंड पे से सिर्फ एक वोट है। तो आप तो कह दोगे कि सर मेजॉरिटी हो गया तो फै-, फैसला सु-, जो ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी का फैसला उसको फाइनल कर दो, पर कोड क्या कह रहा है, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि अगर 5 एम्प्लॉइज हैं इसमें जो रिप्रेजेंटेटिव हैं तो मोर देन हाफ यानी कि तीन एम्प्लॉयर, तीन एम्प्लॉइज भी उस डिसीजन के फेवर में होने चाहिए। इस सिर्फ इससे फर्क नहीं पड़ता कि, अ, मेजॉरिटी आ गई, मोर देन हाफ एम्प्लॉइज, अगर 5 एम्प्लॉइज हैं उस कमेटी में तो 3 एम्प्लॉइज उस पर्टिकुलर डि-, जिस पर्टिकुलर डिसीजन के फेवर में होंगे तभी उसको एक्सेप्ट किया जाएगा, नहीं तो नहीं किया जाएगा। ऑलराइट, तो इस केस में हमारे एग्जाम्पल में इस डिसीजन को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा क्योंकि इसमें जो, अ, वोट है बाय द एम्प्लॉइज वो लेस है, ठीक है जी। उसके बाद द वर्कर, अगर वर्कर जो है वो सेटिस्फाइड नहीं है ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी के डिसीजन से, ठीक है, या उसका जो ग्रीवियंस था वो रिजॉल्व नहीं हो पाया है उसमें, अ, उस कमेटी के थ्रू, तो विद इन 60 डेज जब ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी ने अपना डिसीजन दे दिया उसके 60 डेज बाद वो अपनी एक एप्लीकेशन फाइल कर सकता है अपने ग्रीवियंस की टू द कंसिलिएशन ऑफिसर, और ये जो एप्लीकेशन है ये थ्रू ट्रेड यूनियन पास की जाएगी, जो जिस ट्रेड यूनियन का वो मेंबर है। Okay, ultimately the worker may make an application directly to the tribunal also. अगर कंसिलिएशन ऑफिसर के थ्रू भी, अ, जो है कुछ नहीं होता तो वो ट्रिब्यूनल में जो है, अ, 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 डिसीज अपना जो केस है वो लेकर के जा सकता है। And this can be taken after 45 days. 45 days जब कंप्लीट हो जाएंगे, कंसिलिएशन ऑफिसर के कोई, कोई एक्शन नहीं लिया या कंसिलिएशन ऑफिसर के एक्शन से वो सेटिस्फाइड नहीं है, तो उसके 45 डेज बाद वो डायरेक्टली ट्रिब्यूनल में भी जो है अपना केस लेकर के जा सकता है। और ट्रिब्यूनल में अल्टीमेटली अगर जैसे हमने देखा कि ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी में आप एक साल पुरानी अगर कोई ग्रीवियंस है उसको लेकर के जा सकते हो, ट्रिब्यूनल में आप जो है अपनी ग्रीवियंसेस टू दो साल पुरानी ग्रीवियंसेस के लिए भी आप लेकर जा सकते हो। अगर आपको फॉर एग्जांपल 2 साल पहले निकाल दिया था या 1 साल 6 महीना पहले निकाल दिया था और आपको लगा कि वो जायज नहीं है, तो आप जो है ट्रिब्यूनल में तब भी जा सकते हो। ऑलराइट, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वर्क्स कमेटी और ग्रीवियंस रिड्रेसल कमेटी से रिलेटेड। तो ये दो टॉपिक्स हमारे हो गए हैं। अगला जो वीडियो होगा उसमें हम ट्रेड यूनियंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो, अ, सारे पॉइंट्स ट्रेड यूनियन से रिलेटेड गिवन है आपके Industrial Relations कोड के अंदर। ओके।
चलिए, आई होप आप लोगों को मजा आया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा वीडियो को। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं, और डाउट्स के लिए आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं इस नंबर के ऊपर। नंबर रहेगा nine zero four one two double four six eight nine, या फिर आप मेल कर सकते हैं sikshit at the rate Gmail dot com पर। ठीक है जी, चलिए तो मिलेंगे अब अगली लेक्चर में, तब तक all the best and bye bye.